कश्मीर के सोपोरी-सुफियाना घराने में संतूर की जो हिस्ट्री है, वो अलमोस्ट थीन सो साल की हिस्ट्री है, जिसमें एक के बाद एक Master Musicians आये है, contribute किया है एक का के रीट वाहिद घराना संतूर का है सुफियाना सोपोरी घराने में जो instruments हैं उसमें मेन हमारे साज है, संतूर है, सितार है जो पहले कश्मीरी सहतार होता था और उसके बाद जब इंडिन क्लासिकल म्यूजिक हमारी फैमिली में आया तो अब सितार है कश्मीरी एक instrument होता था वसूल जो पकावज का कश्मीरी पैरलल था अब वो एक extended instrument है तो अब तबला रहता है जब 47 का incident रहा कबाली रेट रहा तो उसके बाद सोपोर से shift हुए श्रीनगर सिटी आई, 1990 का turmoil रहा फिर से shift हुए यानि हर era में कोई ना कोई displacement रही है लेकिन इसके बावजूद भी ये घराना एक pillar की तरह strong रहा है एक social tables तो पूरे country में जुड़े होए थे कि music क्या सीखना है अच्छी चीज नहीं है लेकिन वहाँ पे religious issues भी थे कि आप नहीं सीख सकते music उसको change करना, ladies को music सिखाना और वहाँ से listeners create करना, musicians create करना मेरे father ने further उसको लिया, सिर्फ गाया बजाया नहीं है उसने culture develop किया है हमारे यहाँ सूफियाना मौसकी हमेशा से रही है basically यह जो पूरी परंपरा है यह शैवय परंपरा है और शैवाइट्स जो हम शैवाइट फिलोसफी की भी बात करते हैं क्योंकि हम कश्मीरी शैवाइट्स हैं सभी और जब सूफी इंफलेंस कश्मीर में आया वो जो एक combination बना वो बहुत beautiful combination बना है जिसमें एक शिवाइट थोट है सूफी फलसफा है और वो दोनों गुमाफिरा के एक ही है कि संतूर एसेंशली एक striking instrument है लेकिन उसमें bowl crate पापा ने किये मेंड क्रेट किया गमक कैसे आएगा ये क्रेट किया जो हमारे अलग-अलग बोलों के पैटर्न्स हैं उनको कैसे balance किया जाए ग्लाइड्स है अलग-अलग चीज़े है करिंतन का काम जमजमय का काम इस तरीकी के जितने भी चीज़े है वो सारी पापा ने इंट्रड्यूस की है जिसे हम सोपोरी बाज कहते है तो मेरा जो sustain है वो बहुत different है और मैं sustain को control कर सकता हूँ तो मैंने उसमें कुछ ऐसी technical changes की हैं寿ननननननन चीज़े है जो पि संतूर के जो ही lower octave में आते है तो एक sound का different dimension है तो जो बीन अंग ऑलपा ने established किया ता संतूर पे मैंने उसको और फूर्धा आगे लेनी की कोशिश के लिए मैंने गाई की अंग को फर्दर अपने संतूर पे इस्टैबलिश के और जिसमें कि मैं गाता हूँ तो अगर मैं तराना आ रहा हूँ तो मैं तराना गा के आँगा अगर मैं तपा आ रहा हूँ तो मैं तपा गा के आजाँगा छोटा ख्याल आ रहा हूं तो वो भी गालूँगा, कोई भी बंदे शोगर हमें ले लेता हूं लेकिन ऐसा नहीं है कि एकदम नहीं चीज में कोई लेके आए हम क्योंकि हमारी सूफी परंपरा में गाना बजाना एक साथ ही होता है तो मेरे दादा जी, पंदेचा मुनाद सोपुरी जी, आज भी अगर मुझे कभी कुछ बताते हैं तो वो पहली चीज मुझे कहते हैं कि पहले काओ, पहले गले से उतारो, जब गले में आ गया, फिर साल्स पे आएगा यह जो सिस्टम है, जिसमें कि, जिसे हम गुरु शिष्य परंपरा कहते हैं, इसमें रिटन कुछ नहीं है, कितावे छपी होई हैं, लेकिन किताबों को लेकर आप सीखनी सकते हैं, तो यह जो सिस्टम है, इसमें सीना वसीना हम अपने गुरु के साथ बैठते हैं, अपने तो एन्यादर में इन्टरनाशनल क्लाइबरेशन में जो मझे लगता है हमारे अरब रीजिन के एक म्यूजिशन है उनके साथ मेरा क्लाइबरेशन हुआ था मिस्टर हज यूनिस उसके बाद अमेरिकन इरानियन डलसिमर बहुत सीनर म्यूजिशन है डॉक्टर शगाफी उनके साथ हुआ है तो इस तरीके के मैंने बहुत क्लाइबरेशन किया है लेकिन कश्मीर में जो मैने हमारे लेजंडरी माइस्त्रों है जुबीन महता साहब उनके जो बहां रहे हैं सोशल, पॉलिटिकल लेकिन उनके बीच में कश्मीर का जो म्यूजिक है वो खड़ा है कश्मीर का कल्चर जिन्दा है और वो ग्रो बहुत अच्छे से कर सकता है प्लाटफॉर्म की जुरूरत है ये बात सामने निकल के आई मेरा ये है कि अगर में म्यूजिक फील्ड से हूँ और मुझे लगता है कि आज की डेट में कहीं पे भी किसी किसम की मुझे प्रॉब्लम नजर आती है चाहे वो musicians को लेके हो या हमारे organizers की सोच को लेके हो क्योंकि एक ऐसा बंद गया है कि younger generation की अच्छे musicians पीछे रहते चले जा रहे हैं उनको वो platform नहीं मलता मेरी कोशिश यह है कि उनको हम आगे करें तो जितनी भी हमारी activities है चाहे वो फिर हमारे सामापा festivals के थू हो मतलब जैसे हम जम्मू कश्मीर में जितने भी festivals करते हैं जो दिल्ली, बॉंबे वगरा में करते हैं वो तो अलग है लेकिन कश्मीर में, जेल्स में, बॉर्डर्स पे, फार ओफ एरियास में जहां पे कभी कोई cultural activity हुई नहीं है वहां पे हम musicians को लेगे जाते हैं, performances करते हैं बच्चों को एक interaction होती है नंबर वन, music जिंदगी का हिस्सा होना चाहिए यह patience डेवलब करता है हम लोग आजकल patience lose कर गए है और इसे हम अपनी daily life में देख सकते हैं हलका सा कुछ हो जाए, कोई पीछे से चले, आप traffic में चल रहे हैं दस गाड़ियां पीछे कोई horn बजा रहा है patience कहां से आएगी, कोई भी creative art ले, painting ले, sculpture ले music सबसे easiest form है, इसलिए music की समय हमेशा पहले बात हो जाती है लेकिन जो मर्जी करें, कुछ करें वो patience इंसान में develop करती है इंसान की personality को refine करती है इंसान को सोचने पे मजबूर करती है the moment आप सोचना शुरू करते हैं गलत और सही का रास्ता खुरता है और ये हमें चाहिए